नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोगों को भी इसी तरह की अथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें। आगे बढ़ने से पहले एक और जरूरी सूचना कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षा PET की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की, तो आप लोग चछु प्रकाशन की पुस्तक ले सकते हैं। सभी दुकानों में आपको ये पुस्तक देखने को मिल जाएगी और आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। अगर आप लोगों को ऑनलाइन मंगवाना है तो मैं उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जो PET के सिलेबस है, पूरे सिलेबस के अनुसार ये पुस्तक तैयार की गई है। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। सबसे पहली सूचना है, पचास हजार पदों को भरने के लिए लड़ाई शुरू। विद्यार्थियों में लगातार आक्रोश बढ़ता जा रहा है, चूंकि योगी सरकार जांच के नाम पर, बदलावों के नाम पर जो जितनी भी भर्तियां हैं उनको रोक करके रखा है। चुनाव की वजह से भी भर्तियों को रोक दिया गया है। चार साल तक कोई भर्ती नहीं आई है। एक आध विज्ञापन धीरे धीरे अब चुनाव के समय जारी किए जा रहे हैं, लेकिन जो भी विज्ञापन चुनाव के समय जारी किए जा रहे हैं उन विज्ञापनों में परीक्षा की तारीख नहीं बताई जा रही है। ये भी बात आप लोग नोट कर लें, चाहे वो दरोगा भर्ती की एग्जाम डेट हो, चाहे वो टीजीटी पीजीटी की एग्जाम डेट हो, चाहे कोई भी हो। कुल मिलाकर के भर्तियों को लंबा खींचने की तैयारी है। इसीलिए अब जो विद्यार्थी हैं वो आक्रोशित हो गए हैं। किसान पंचायत की तरह तरह अब जगह जगह पर युवा पंचायतें हो रही हैं और छात्रों की मांग है कि जल्द से जल्द जितने भी रिक्त पद हैं उनको भरा जाए। इसी के संबंध में प्रयागराज में कल एक छात्र पंचायत हुई थी। ये देखिए लिखा हुआ है पचास हजार पदों पर भर्ती के लिए शुरू की मुहिम, और नीचे यहाँ पर लिखा डीएलएड टीईटी पास युवाओं ने परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए युवाओं ने फिर से मुहिम तेज की है। वर्तमान प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों के इक्यावन हजार एक सौ बारह पद खाली हैं। युवाओं का तर्क है कि सरकार ने जो पिछली दो भर्तियां अड़सठ हजार पाँच सौ और उनहत्तर हजार कराई हैं वो पद शिक्षा मित्रों के समायोजन निरस्त होने के कारण खाली हुए थे। शेष रिक्त पदों पर भी भर्ती होनी चाहिए। परिषदीय स्कूलों से हर साल लगभग बारह हजार शिक्षक सेवानिवृत्त होते हैं, उसे जोड़ लें तो पचास हजार पद बीते चार सालों में खाली हो चुके हैं। उनहत्तर हजार भर्ती में शिक्षा मित्रों के मामले में सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बारह जून दो हज़ार बीस को दाखिल इंटरक्यूलेटरी एप्लीकेशन में यह जानकारी दी थी कि सहायक शिक्षकों के इक्यावन हजार एक सौ बारह पद खाली हैं। नई शिक्षक भर्ती टीम ने भर्ती के लिए पोस्टर अभियान छेड़ा है। मुहिम से जुड़े पंकज मिश्रा ने अपने साथियों के साथ मंगलवार को शहर उत्तरी के विधायक हर्षवर्धन वाजपेयी से मुलाकात की और उनको पोस्टर भी सौंपा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर फोटो विद्यार्थियों ये देखिए, इन विद्यार्थियों ने ये इलाहाबाद के शहर उत्तरी के ये भाजपा के विधायक हैं हर्षवर्धन वाजपेयी और उन्हीं को ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी हो, इन विद्यार्थियों ने ये जो पोस्टर है वो थमा दिया है। इसी तरीके से विद्यार्थी अलग अलग जगहों पर भी पोस्टर अभियान जारी किए हुए, चाहे वो कोचिंग संचालक हों, चाहे वो किसी क्षेत्र के पार्षद हों, चाहे वो किसी क्षेत्र के विधायक हों या सांसद। और वहीं वहीं पर योगी सरकार के जो रोजगार की नीति है, चूँकि जितनी भी भर्तियाँ हैं सभी को डिले किया जा रहा है, धीमा किया जा रहा है, खींचने की कोशिश की जा रही है, विद्यार्थियों को नियुक्ति पत्र प्रदान नहीं किए जाते हैं, पुरानी जो भर्तियाँ हैं उनको रद्द किया जा रहा है, नई परीक्षाओं की जो तारीख है वो घोषित नहीं की जा रही है। उसी के संबंध में कल यहाँ पर जो ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज है वहाँ पर छात्र महापंचायत हुई थी, जिन्हें ये तस्वीरें देख सकते हैं। No job no vote, job चाहिए जुमला नहीं, युवा हल्ला बोल, हम देश में देश नहीं बिकने देंगे। इस तरीके से विद्यार्थियों ने कल युवा पंचायत, और वास्तव में ये सत्य भी है कि जो भाजपा सरकार है तो जितनी भी भर्तियाँ हैं उसको खींचने की कोशिश की जा रही है। चुनाव के समय भले ही एक दो भर्तियाँ आ गई हों तो आ गई हों, लेकिन पुरानी भर्तियाँ बहुत सारी हैं, उनको कंप्लीट नहीं किया जा रहा है। बड़ी भर्तियाँ जैसे प्राथमिक शिक्षक भर्ती इत्यादि है, उसके बारे में कभी चर्चा नहीं की जाती है। इसी के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ कि बेरोजगार छात्रों ने मांगा रोजगार, किसान पंचायतों के बाद देश में अब छात्र युवा पंचायतों की शुरुआत की है। बुधवार को सलोरी में छात्र युवा पंचायत बुलाई गई, जिसमें तमाम छात्र युवा संगठन और नेताओं ने शिरकत की। सरकारी भर्तियों में देरी, नौकरियों में कटौती और रोजगार के कई महत्वपूर्ण सवालों को छात्र युवा पंचायत में उठा। युवा हल्ला बोल के संस्थापक अनुपम ने सरकार को झूठा प्रचार बंद करके सच्चे रोजगार देने की अपील की। इसके बाद में अगली जो सूचना है वो है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती घोषणा भले ही ना हो, विद्यार्थी बेचारे तीसरी काउंसलिंग का भी इंतजार कर रहे हैं, कम से कम जो मिल जाए वही सही है। और हालांकि ये सूचना प्रदान की गई है सरकार के द्वारा कि लगभग इक्यावन सौ पदों पर जल्द ही जो तीसरी काउंसलिंग है वो होगी और जो सबसे ज़्यादा पद रिक्त हैं उसके बारे में भी सूचना दे दी गई है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि शिक्षक भर्ती ने सबसे ज़्यादा पद बदायूं में खाली, शिक्षक भर्ती में लिखा होना चाहिए। यहाँ पर लिखा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में तीसरे चक्र में होने वाली भर्ती के लिए कुल रिक्त पद छियासी सौ इकतीस हैं, वहीं ग्यारह सौ तैंतीस पदों को एससी अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। इस भर्ती में अभी तक बासठ हज़ार तीन सौ अंठानवे अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी किए जा चुके हैं। सबसे ज़्यादा एक सौ छियानवे पद बदायूं में हैं और एक सौ चौरासी पद हरदोई में रिक्त हैं। इसके लिए मेरिट लिस्ट से रिक्त पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों की जो सूची है वो जारी की जाएगी। इस भर्ती में बारह सौ सैंतीस नियुक्ति पत्र विसंगतियों के कारण रोके गए हैं, तो लगभग एक गुणांक जो है वो सामान्य वर्ग का कम हो सकता है और लगभग डेढ़ से दो नंबर तक जो एससी कैटेगरी के जो छात्र हैं उनको मौका मिल सकता है, उनका जो गुणांक है वो दो नंबर दो गुणांक तक कम आ सकता है। चूँकि एससी की जो सीटें हैं वो एसटी वाली मिल गई हैं, वो अतिरिक्त उसके अलावा भी कुछ अन्य जो पद हैं एससी के उस पर भी उनका जो है वो समायोजन होगा। इसके बाद में अगली सूचना है आंगनवाड़ी भर्ती की। सुबह के वीडियो में यह सूचना छूट गई थी, आ, फिर से जानकारी दी गई है कि जो आंगनवाड़ी भर्ती है ये कब तक पूरी होगी, किस तरीके से होगी। ये देखिए लिखा हुआ है कि तिरपन हजार कार्यकर्त्रियों की भर्ती पंद्रह मई तक पूरी हो जाएगी। तीन दिन के अंदर जो है विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। और इसके साथ में एक और सूचना है कि जो आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री हैं ये कक्षा दो तक के छात्रों को अब पढ़ाएंगी भी नई शिक्षा नीति के तहत। और नीचे लिखा है कि आंगनवाड़ी में कार्यकर्त्रियों व सेविकाओं के रिक्त तिरपन हजार पदों की भर्ती पंद्रह मई तक कर ली जाएगी। इसके लिए विज्ञापन जिला स्तर पर निकाला जाएगा। उनतीस जनवरी को जारी शासनादेश के मुताबिक भर्ती प्रक्रिया पैंतालीस दिनों में पूरी होनी है। भर्ती का विज्ञापन तीन दिन के अंदर निकाला जाएगा, यानी पंद्रह मई तक भर्तियां पूरी की जानी है। जिलों के को केंद्रवार व आरक्षणवार रिक्त पदों का विवरण जिलावार तय करते हुए वेबसाइट पर भरने का आदेश दिया गया है। कार्यकर्त्रियों के लिए न्यूनतम हाई स्कूल और सहायिकाओं के लिए न्यूनतम पाँचवीं पास होना चाहिए। आवेदन ऑनलाइन किया जाएगा। विभागीय वेबसाइट पर आवेदन पत्र का प्रारूप जारी किया गया है। इन पदों के लिए गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों की महिलाओं को वरीयता दी जाएगी। वहीं मेरिट तैयार करने में स्नातक व अंकों को शैक्षिक गुणांक में जोड़ा जाएगा। तो यानी कि जो इसमें चयन होगा वो एकेडमिक के आधार पर होगा। हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और स्नातक इत्यादि के जो नंबर हैं वो जोड़ करके मेरिट बनेगी। नीचे लिखा है चूंकि कार्यकर्तियों की भर्तियां दो हज़ार ग्यारह के बाद हो रही हैं, इतना लंबा समय बीत जाने के बाद अब आरक्षण तय करने में दिक्कत हो रही है। जिलों में जनवरी से रिक्तियों की संख्या व आरक्षण तय करने की कवायद की जा रही थी ताकि निदेशालय स्तर पर रिक्तियों की जो संख्या वो घोषित किया जा सके। इसके बाद में अगली सूचना है कि कई जिलों से निकली कस्तूरबा विद्यालयों में भर्ती। ये अलग अलग जिलों से विज्ञप्तियां निकली हुई हैं। जैसे ये एक मेरठ की विज्ञप्ति है जिसमें लिखा है पूर्णकालिका शिक्षिका विज्ञान के एक पद हैं, इसी तरीके से गणित के पद हैं, सामाजिक विषय के पद हैं, अंग्रेजी के पद हैं, हिंदी कंप्यूटर शिक्षा के पद हैं, शारीरिक शिक्षा के पद हैं। देख लीजिए पूरी यहाँ पर ये लिस्ट दी हुई है और उसके सामने क्या योग्यता है ये भी है। अगर आपको ये नोटिस चाहिए तो आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल है जो है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आपको इस तरीके की बहुत सारी जो नोटिस इत्यादि हैं वो देखने को मिलती रहेंगी। और पूरा चयन प्रक्रिया कितनी होगी, आयु कितनी होगी, यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि एक अप्रैल को जो न्यूनतम आयु है वो पच्चीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम पैंतालीस वर्ष होनी चाहिए। और ये सब चीज़ें दी हुई हैं। यहाँ पर चौकीदार के भी पद हैं, चपरासी के भी पद हैं, सहायक रसोइया के भी पद हैं और शिक्षकों के पद तो हैं ही। इसके बाद में ये मेरठ की विज्ञप्ति थी। मेरठ के बाद में जो अगली विज्ञप्ति है वो गोंडा से है। ये देखिए ये गोंडा से भी विज्ञप्ति आ गई है और चौबीस मार्च की यहाँ पर डेट भी पड़ी हुई है। और यह इसमें भी वही जो शिक्षकों की क्या योग्यता है, सैलरी कितनी है, आयु पच्चीस से पैंतालीस है, और रिक्तियों की जो संख्या वो घट बढ़ सकती है, पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। और आप लोग ज़्यादा जानकारी ये जो वेबसाइट है ना अलग अलग ज़िलों की, जैसे W W W dot Gonda dot N I C dot in, यहाँ पर जाकर के भी आप लोग नोटिस आपको मिल जाएगी किस तरीके से आवेदन करना है, ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग इसको आवेदन कर सकते हैं और अपने अपने ज़िलों में आप और भी पता कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।